कि अब दोस्तों कैसे आप सब ठीक हैं उम्मिद करता हूं कि आप सब ठीक होंगे और खेरियत से होंगे तो दोस्तों आज की जो मेरी वीडियो है बहुत ही इंटर्सिंग वीडियो है आज मेरी गोल्डन मुर्गी कुड़क हो गई है गोल्डन मुर्गी वह बिरिट होती है दोस्तों जो मार्कीट में इजली जो चूजे मिल जाते हैं जो लगतार सिर्फ अंडे देते रहते हैं कुड़क नहीं होते तो आज मेरे लिए नीचे अंडे में रखूं या ना रखूं तो आज मुझे कंफर्म हो गया है दोस्तों के यार यह तो वाकी में कुड़क हो गई है तो सोचा इसके ओपर मैं वीडियो बना लूँ और दोस्तों को दिखा दूं कि यार गोल्डन डीर्स जो होती है कोई का दुका दाना कुड कोड़क हो गई तो की लेकिन अक्सर होती नहीं मैंने इसके ऊपर पहले वीडियो भीपनाइउ हूई है मैंने दिखाया था आपको किस वजह से गोल्डन मुर्गा होती है तो यह ज open बड़न दीग है ये देखें दोस्तों ये golden breed है, pure golden है, देख सकते हैं आप, ये वो मुर्गी है जो market से easily मिल जाती है, चूजे अगर आप लेना चाहें, वो भी मिल जाते हैं, मुर्गी लेना चाहें, वो भी मिल जाते हैं, तो ये मेरी मुर्गी आज कुड़क हो गई है, तकरीबन तीन दिन से एक ही जगाँ पर बैठी रही है, इसके नीचे सिर्फ एक अंडन रखआ हुआ था, मैंने, कि ये साइछ से अपने कुड़क को पका ले, तो इस वज़ा से मैंने इसके नीचे अंड़का हुआ था, लेकिन आज वो अंड़ा मैंने खटा दिया है, और मैंने सोचा है, कि इस मुर्गी है गोलडन यान Kung यह सबक्शन देखा होगा मैं यहां से यह अपर और बिम्रेटरा रहे चंव आला हुआ यह धिक्वर करेंगी तो इस यहक्रागा और शबस्ट और क्योंकि यह मेरा सेटफ आप अपने देखा होगा यह खुला सेटफ है यह देखें आप तो यहां पर बिठाना मेरे लिए सभी नहीं है और ड्रेक्ट दूप आती है तो वहां बिठाना चाहिए मूर्गे को जहां पर कमफटेबल जगा हो और धूप भी ना आती हो तो मैं इसे चौवल जगा पर बिठाओंगा दोस्तों और इसके नीचे मैं थोड़े से अंडे रखूंगा और देखें के रिजल्ट हमें क्या मिलते हैं तो आज तो मैं इसको बिठाने जा रहा हूँ अंडों के उपर तो वीड दूसरा पिंज रहा है दोस्तों तो इसलिए मैंने यहां पर बिठाए दोस्तों क्यूंकि यहां पर मैं मुर्गें बंद नहीं करता है सिर्फ अकेली यह मुर्गी बैठी रहेगी सकून से बैठी रहेगी कोई भी इसको मुर्गी और तंग नहीं करेगी और यहां पर देख उब लें दोस्तों के बैटती है या नहीं बैटती यह जा रही अंडोंके पास अब देख सकते हैं दोस्तों यह माशाल आ Family से अपने अंडों को अपनानार रही एंश양ी करें शानर सब्सक्रांडर करें ही तक्रeबन सव में से कोई एक अध्मूर्गी कुड़क हो गई तो तक्रeबन 21 दिन तक की अंडे अंडों में से चूजे निकालेगी तो आपको मैं जरूर दिखाऊ हो कर रजल देती है तो यह अंडों को रोल करने लगी है दोस्तो कि यार यह अपने कुड़क कुछ सही से नहीं मल रही कियोंकि इसकी जिसामाचछ следующ कोटी और मैंने अंड़े रखती हैं ज्यादा तकरीबरण तो और देखते हैं कि ओर कॉन से इसके नीचे नहीं आ रहे हैं कॉन से अंडे ठंडे पड़े हुए ही को कि दोस्तों यह तक्रीबन यह ठीक है कि閒ग यह ठंडा पड़ा हुआ दोस्तों तो यह तक्रीबन 8 अब मैंने दो उठा दिया अंडे तो दूसरा अंड़ भी मैंने उठा लिया तो तकरीबन आप बच्चे हुए छे अंडे दोस्तो तो इसकी जिसामत बहुत छोटी है दोस्तो तो देखें आप जरा यह अब छे अंडे इसली अब मेरे ख्याल में अब संभाल लेगी क्योंकि इसके जिसामत के मुताबिक छेंड़े काफी है मैंने आठ अंडे रख दिये तो यह मेरी गलती है यह आदो इसके लिए बहुत थे तो यह बाहिर निकले है तो फैदा इनका नहीं था दूसरे अंडों को भी यह को भी है सही से ट ना दे पाती इन दो अंडों की वज़ा से तो मैंने वह दो और रखा दी है ताकि अब यह जो छे अंडे हैं सकून से अब यह इनको हीट देप है ठीक हो तो माशला से दोस्तों यह बैठ चुकी है तो द्वा किजिएगा दोस्तों अपनी द्वा में याद रखेगा दोस्तों और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करते जिएगा मिलेगे एक नई टॉपिक के साथ नई वीडियो के साथ कल अब के लिए इतना ही अलाहाफेज चाहते रखेज साथ किर दोस्तों और में दोस्तों फ्वा को सुटिः झाल झाल